नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। जो भी कैंडिडेट एमपी सेट का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं सत्ताईस अगस्त को, उन सभी कैंडिडेट के लिए ये वाला वीडियो बहुत काम का है, बहुत यूज़फुल वीडियो है। लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो में पूरा डिस्कशन कर रखा है कि किस टॉपिक से आपके जो फर्स्ट पेपर में कितने क्वेश्चन आए और कितने नंबर का टॉपिक है वो वाला पूरा डिटेल यहाँ पे दिया हुआ है। तो साहब ये जो आप जो है स्लेट की तैयारी करते हो, सेट की तैयारी करते हो, तो सेट की तैयारी में जितना इंपॉर्टेंस रहता है सेकंड पेपर का सब्जेक्टिव का, उतना ही इंपॉर्टेंस जो जनरल पेपर का फर्स्ट पेपर का भी इंपॉर्टेंस रहता है। क्योंकि यहाँ पर जो सिलेक्शन जो होता है वो सिलेक्शन दोनों के नंबर काउंट करके मेरिट बनती है, उस बेस पर सिलेक्शन होता है। और कट ऑफ जो जाती है वो डिफरेंट डिफरेंट कट ऑफ जा सकती है। पेपर के पेपर के ऊपर डिपेंड करता है कि पेपर इजी है कि पेपर कठिन है, टफ है, इसके ऊपर डिपेंड करता है कि जो कट ऑफ क्या रहेगी। मेरी बात समझ रहे हो ना? जैसे पिछली बार की अगर मैं केमिकल साइंस की कट ऑफ की बात करूं, मतलब इसमें क्वालिफाई होना ही ये नहीं है कि क्वालिफाई हो गए। पिछले जो सेट हुई थी उसमें अगर केमिकल साइंस की अगर अलग अलग मैं कट ऑफ बताऊं कि जनरल की कट ऑफ, ओबीसी की कट ऑफ और एससी और एसटी की कट ऑफ, इन चारों की अगर कट ऑफ बताएं तो यहाँ पर जो नंबर आए थे जनरल वालों के, मतलब 300 जो मार्क्स का 100 नंबर का तो जनरल का है और 200 नंबर का सब्जेक्टिव पेपर होना है। तो जनरल में जिन लोगों के 180 नंबर आए थे, 180 से ऊपर वाले, है ना, 180 और 180 से ऊपर वाले, उन सभी को जनरल में सेट हो गया था। यहाँ पर मेरिट रुकी थी 172 पर और ये 158, और यहाँ पर जो है एसटी की कट ऑफ जो गई थी साहब वो 146 पर कट ऑफ गई थी। ओके, अगर हम परसेंटेज निकालें कि कितने क्या परसेंटेज पर रही कट ऑफ रुकी, तो अगर देखोगे आप तो 180 मतलब 300 में से 180 तो ये 60% पर गई है। ये जो कट ऑफ गई है 57.33%, 57.33%। और यदि आप एससी की कट ऑफ देखोगे तो 52.52.66% और एसटी की अगर आप कट ऑफ देखोगे तो 48.66%। तो ये कट ऑफ है। मतलब अभी भी लगभग लगभग मेरा मानना है कि यही कट ऑफ जो है रुकना है, अप्रोक्स प्लस माइनस एक या दो हो सकता है, जो भी है। तो आपको जो है मेरा कहने का मतलब ये है कि आपको प्रिपरेशन करना है तो सब्जेक्टिव पेपर के साथ साथ में जनरल पेपर बहुत इंपॉर्टेंट रोल रखता है, क्योंकि यहाँ पर एक एक क्वेश्चन दो दो नंबर का रहता है। अगर किसी के पाँच क्वेश्चन सही हो गए तो डायरेक्ट दस नंबर ज़्यादा होगा और दस नंबर ज़्यादा पे वो जो है सिलेक्शन में चला गया भैया, ये होता है। तो किसी भी टॉपिक को अपन जो है कम दर से नहीं आंक सकते कि भैया इस टॉपिक को छोड़ दें दूसरा टॉपिक कंप्लीट कर लेंगे, ऐसा नहीं होता। सारे टॉपिक अच्छे से होने चाहिए तभी जो है हम सिलेक्शन ले पाएंगे।
तो टीचिंग एप्टीट्यूड से जो है 2018 के पेपर की बात करें 2018 के पेपर की मैंने एनालिसिस करके आपके सामने ये वीडियो पेश किया है। तो टीचिंग एप्टीट्यूड में शिक्षण अभिक्षमता में पाँच क्वेश्चन बने थे और दस नंबर के, तो साहब इसको कंप्लीट करना चाहिए। शोध रिसर्च एप्टीट्यूड में भी पाँच क्वेश्चन बने थे और ये दस नंबर का रहा था। कंप्रहेंशन बोध में से चार क्वेश्चन बने थे, आठ नंबर। संप्रेषण कम्युनिकेशन में से तीन क्वेश्चन बने थे, छः नंबर। अब इन तीनों का मैंने मिक्सअप बना दिया कि गणितीय तर्क एवं अभिक्षमता मतलब mathematical reasoning and aptitude, logical reasoning और डाटा इंटरप्रिटेशन, इनसे तेरह क्वेश्चन बने थे साहब। तो आपकी मैथमेटिक्स की भी बहुत अच्छी होनी चाहिए यहाँ पर। और समय का बहुत ये फर्स्ट पेपर में ये होता है कि टाइम एक घंटा इतना जल्दी निकलता है कि किसी क्वेश्चन पर अगर आप स्टक हो गए तो आपका टाइम बर्बाद हो जाएगा। कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है, जल्दी से आगे बढ़ो, बाद में देखना वो चीज़ें। ओके, तो ये तेरह क्वेश्चन यहाँ से बने थे साहब, तो छब्बीस मार्क्स लेके आ गए जिनकी अच्छी मैथमेटिक्स थी वो। सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी यहाँ पे सात नंबर सात क्वेश्चन बने थे, चौदह मार्क्स हो गए साहब। लोक विकास और पर्यावरण में से सात क्वेश्चन यहाँ पर चौदह मार्क्स और हायर एजुकेशन से छः क्वेश्चन बने थे, बारह मार्क्स। टोटल आपके जो है हंड्रेड मार्क्स हो गए हैं और ये पचास क्वेश्चन बन गए हैं आपके। ओके, पाँच पाँच दस, चार चौदह, पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह और तेरह तीस, तीस और चौदह चौवालीस और छः पचास। ये पूरा पचास क्वेश्चन का मैंने आपके सामने डाटा दे दिया है कि ये इतने क्वेश्चन आते हैं और इस टाइप तरीके से जो है आपका दो हज़ार अठारह का <coughs> पेपर बना था। ओके, तो I hope उम्मीद करता हूँ कि ये जो है ये इसका आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि ये वाला जो ये वाला आपके लिए बहुत यूज़फुल रहने वाला है। ये वाला वीडियो है, ये वाले आंकड़े हैं, ये वाले डाटा हैं, क्योंकि जब अपन प्रिपरेशन करते हैं तो माइंड में रहता ना कि जो पढ़ रहे हैं वो कितना काम का है। होता क्या है कि अधिकतर जो बस लास्ट टाइम भी प्रिपरेशन करते हैं, हालांकि प्रिपरेशन पहले से होनी चाहिए, वही काम आती है लंबे समय से, क्योंकि सारी चीज़ें लिंक जुड़ती जाती हैं, डॉट जुड़ते जाते हैं और सक्सेस हो जाते हैं, ये चीज़ें होती हैं। अभी क्या हुआ था कि टाइम बहुत कम बचा था मेरे पास भी, काफ़ी कुछ केमिकल साइंस पढ़ने के लिए जो है स्लेट के लिए काफ़ी इंक्वायरी आई थी, लेकिन मैंने टाइम कम बचा था इसलिए मैंने कोर्स लॉन्च नहीं किया इसका। ओके, तो कोई भी जो है टेस्ट सीरीज़ के लिए या इसके लिए अभी स्लेट के लिए अभी मैंने कोर्स लॉन्च नहीं किया है। नेक्स्ट जो भी एग्जाम होती होगी असिस्टेंट प्रोफेसर की, उसका फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर उसके लिए कोर्स लॉन्च करेंगे, तो उसके लिए ज़रूर आप जो है कांटेक्ट कर सकते हो। समय कम के कारण पीजीटी की बैच ले रखी थी और सम, तीन अगस्त को पीजीटी का पेपर कंप्लीट हुआ, उसके बाद में सेट का भी, सेट के लिए टाइम बहुत कम बचा था, इसलिए जो है इसकी बैचेज लॉन्च नहीं करी, इसका कोर्स लॉन्च नहीं किया। मुझे खेद है कई स्टूडेंट की आ, मतलब इंक्वायरी आ रही थी और मैंने कोर्स लॉन्च नहीं किया, कर देता तो अच्छा रहता, सभी का भला हो जाता, लेकिन इसके लिए मैं जो भी कैंडिडेट चाहते थे कोर्स के बारे में उनसे मैं माफ़ी चाहूँगा कि मैंने कोर्स लॉन्च नहीं किया।
चलिए साथियों, फिर भी आपके सामने जो जिन्होंने कोर्स ले रखा था पीजीटी का, वहाँ पर 80 से 90 परसेंट जो है टॉपिक वैसे कंप्लीट थे, ये ध्यान रखना। 80 से 90 परसेंट वैसे सिर्फ जो है मैंने पूरा एनालिसिस कर रखा है, सिर्फ दो चार टॉपिक हैं, जैसे स्पेक्ट्रोस्कोपी जो पीजीटी के सिलेबस में नहीं था तो वो नहीं करवाया था, एक हेट्रोसाइक्लिक केमिस्ट्री और एक फोटो केमिस्ट्री और न्यूक्लियर केमिस्ट्री, ये चार टॉपिक हैं। इन चार टॉपिक के अलावा मैंने सारा जो है वो का वो, अगर मैं चाहता तो स्लेट का कोर्स लॉन्च कर देता, सिर्फ ये चार टॉपिक की और वीडियो डाल देता और उन्हीं को वीडियो को जो जो पुराने वीडियो थे पीजीटी के वो कि वो इसमें काम आ जाते हैं। क्योंकि सेट का जो पेपर आता है, सेट का पेपर उसी लेवल का आता है, मतलब ज़्यादा नेट का लेवल और सेट का लेवल पूरा डिफरेंस रहता है। नेट में एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं और सेट में एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन नहीं बनते हैं। आपने पुराना पेपर देख ही लिया होगा, सारी चीज़ें सभी के साथ सा पास आजकल अवेलेबल रहती हैं, तो चिंता ना करें। तो जिन्होंने पीजीटी का कोर्स ले रखा था साहब, उनके लगभग लगभग जैसे कि ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव टॉपिक होंगे, उनमें से बीस इक्कीस टॉपिक आपके कंप्लीट हैं पीजीटी के। सिर्फ आपको कौन से कोर्स करना है, अगर रिवाइज करना है, देखना है तो कहीं से भी, तो न्यूक्लियर केमिस्ट्री, स्पेक्ट्रोस्कोपी देख लेना, थोड़ा हेट्रोसाइक्लिक केमिस्ट्री देख लेना और थोड़ा फोटो केमिस्ट्री देख लेना। ये चार टॉपिक के अलावा सारा कोर्स जो है मैंने ऑलरेडी पीजीटी वाले सिलेबस में करवा रखा। ओके साथियों, तो आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपका जो है ये जो स्लेट का पेपर भी बहुत बढ़िया जाए और दोनों को बैलेंस बना के चलना है, जनरल पेपर और सब्जेक्टिव पेपर। ओके, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।